Hello and welcome back. एक बार आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम Wren and Martin grammar book से इसका हम फोर्थ चैप्टर पढ़ेंगे और फोर्थ चैप्टर है Parts of Speech. जी हाँ, Parts of Speech. अगर आप अपने ग्रामर पे पकड़ बेहतर बनाना चाहते हैं, आप अपने ग्रामर को ठीक करना चाहते हैं, तो आपके पास सबसे पहले Parts of Speech की जानकारी होनी चाहिए। Parts of Speech grammar में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो अगर आपका Parts of Speech का जानकारी नहीं है तो ग्रामर आप ठीक ढंग से समझ नहीं पाएंगे। पूरा ग्रामर, पूरा जो इंग्लिश ग्रामर है वो Parts of Speech पे टिका हुआ है। तो Parts of Speech का फर्स्ट हैंड नॉलेज आपको पास होना चाहिए कि नाउन किसे कहते हैं, प्रोनाउन किसे कहते हैं, एडजेक्टिव किसे कहते हैं, प्रेपोजिशन किसे कहते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको Parts of Speech का बेसिक इंट्रोडक्शन दूंगा, बताऊंगा। तो बेसिकली इस चैप्टर में Parts of Speech में यहाँ पर आपको एक डेफिनेशन वाइज बताया जाएगा कि हम नाउन किसे कहते हैं, प्रोनाउन किसे कहते हैं, जितने भी Parts of Speech है सबके बारे में हम एग्जाम्पल के हेल्प से जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखो, ध्यान देना, यहाँ पर स्पीच बोल रहा है। स्पीच का मतलब क्या होता है? स्पीच का मतलब बोली। जो कुछ भी हम बोलते हैं, बोलते समय हम क्या करते हैं, हमारे मुंह से, हमारे जुबान से कोई वर्ड्स निकलता है तो उसे हम स्पीच कहते हैं। तो हम जो बोलते हैं यानी जो वर्ड्स हम निकालते हैं उस वर्ड्स के कितने पार्ट होते हैं, तो ध्यान देना कि जितने भी वर्ड्स होते हैं, कोई भी लैंग्वेज बिना वर्ड्स का नहीं होता है, कोई भी लैंग्वेज बिना वर्ड्स का नहीं होता है और वर्ड्स को ही हम स्पीच कहते हैं। लेकिन किसी भी सेंटेंस में सभी वर्ड का एक ही रोल नहीं होता है। डिफरेंट वर्ड्स के डिफरेंट रोल्स होते हैं, डिफरेंट फंक्शंस होते हैं, डिफरेंट वर्ड्स के डिफरेंट ग्रामेटिकल फंक्शंस होते हैं। तो इंग्लिश में वर्ड्स के टोटल फंक्शन कितने हैं? इंग्लिश में वर्ड्स के टोटल एट फंक्शंस है, आठ फंक्शंस है। और हम कह सकते हैं कि इसलिए इंग्लिश में जो Parts of Speech की जो संख्या है वो टोटल कितने हैं, वो टोटल एट है, यानी कि आठ है। हालांकि आज के टाइम में कुछ लोग डिटरमिनर को अलग से एक Parts of Speech बना दिया है, तो कुछ लोग नाइन Parts of Speech कहते हैं, बट डिटरमिनर जो है एडजेक्टिव का पार्ट है। तो हम ट्रेडिशनली कह सकते हैं कि Parts of Speech का जो संख्या है वो कितने हैं, वो एट है। तो ध्यान दीजिए, देखिए क्या लिखा हुआ है, words are divided into different kinds और क्लासेस। वर्ड्स को डिफरेंट काइंड्स या क्लास में डिवाइड किया गया है और इसे हम क्या बोलते हैं, कॉल्ड Parts of Speech. और इसी डिवीजन को हम Parts of Speech के नाम से जानते हैं। अकॉर्डिंग टू their use, उनके यूज के अनुसार, that is according to the work they do in a sentence, यानी कि वो सेंटेंस में किस तरीके से फंक्शन करते हैं, सेंटेंस में कहाँ पर उसका पोजीशन होता है, सेंटेंस में किस तरह के वो अलग-अलग काम करते हैं, तो उनके अलग-अलग काम के अनुसार वर्ड्स को अलग-अलग पार्ट में, अलग-अलग क्लास में डिवाइड किया गया है। The Parts of Speech are eight in number. तो Parts of Speech संख्या में कितने हैं, टोटल एट है। बात समझ में आ रही है? चलिए, तो ये एट Parts of Speech कौन-कौन से चीज है? तो पहला देखो क्या है।
हाँ, तो एट Parts of Speech में जो पहला है ये नाउन है, फिर प्रोनाउन है, एडजेक्टिव है, इसे एडजेक्टिव नहीं बोलना चाहिए, दिस इज एडजेक्टिव, यहाँ पर डी साइलेंट होता है, दिस इज एडजेक्टिव। फिर है वर्ब, उसके बाद है एडवर्ब, उसके बाद है प्रेपोजिशन, उसके बाद है कंजंक्शन और फिर है इंटरजेक्शन। तो इन एट Parts of Speech के बारे में जानेंगे हम, बिल्कुल एग्जाम्पल से सिंपल तरीके से समझाऊँगा ताकि आपको सभी चीज़ें बहुत आसानी से समझ में आ जाए। चलिए, तो ध्यान देना है, स्टार्ट करते हैं हम नाउन से। तो first of all what is noun, noun क्या होते हैं? तो देखो, बहुत लंबा चौड़ा डेफिनेशन हमें रटने के कोई जरूरत नहीं, हमें चीज़ों को समझना है, रटना नहीं है। तो नाउन को अगर हम थोड़े शब्दों में कहें तो what is noun? Nouns are naming words. देखो, इस दुनिया में जितने भी चीज़ है जिसे हम देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, छू सकते हैं, सब चीज़ का नाम है। नेम का मतलब हो गया आइडेंटिटी, बिना नाम का कोई भी चीज़ नहीं। हमारे पास जो वस्तु है जिससे मैं लिख रहा हूँ ना, इसका भी अपना एक नाम है, बिना नाम के इसका कोई पहचान नहीं। आप भी हैं, आप भी इंसान हैं, आपका भी कोई ना कोई नाम है, बिना नाम का आपका कोई पहचान नहीं है। तो दुनिया में हर चीज़ का जो दिखता है उसका भी और जो नहीं दिखता है उसका भी, दोनों चीज़ का नाम होता है। तो जब भी हम किसी को नाम देते हैं तो उसी को नाउन कहते हैं। और ये नाम किसी पर्सन का हो सकता है, किसी एनिमल का हो सकता है, किसी, अ, वस्तु का हो सकता है, किसी जगह का नाम हो सकता है, किसी जानवर का नाम हो सकता है, हमारे किसी आइडिया का नाम हो सकता है, हमारे किसी सोच का नाम हो सकता है। तो basically naming words are called nouns. Naming words को हम क्या कहते हैं? नाउन कहते हैं। जिससे, जिस वर्ड से नाम के बारे में पता चले उसी को हम नाउन कहते हैं। बात आपको समझ में आ गई? तो एग्जाम्पल के लिए देखा जाए, जैसे हमने बोला John, Riya, boy, girl, dog, chair. Delhi देखो क्या एक जगह का नाम है। ब्यूटी, ब्यूटी कैसा नाम है भाई? ये ब्यूटी एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, मतलब जो हम केवल फील कर सकते हैं उसको, उसको भी हम क्या करते हैं ना, जो चीज़ हम फील कर सकते हैं, जिसके बारे में हम सोच सकते हैं, वो भी नाउन के कैटेगरी में आता है। उसका भी अपना एक नाम होता है, भले उसका कोई कॉन्क्रीट फॉर्म नहीं होता है, लेकिन उसका एब्स्ट्रैक्ट फॉर्म होता है, ठीक है, जो केवल भाव में प्रकट होता है। तो हम कह सकते हैं कि ब्यूटी जो है ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। तो ये सारे किसका एग्जाम्पल है? नाउन के एग्जाम्पल है। सबसे किसी न किसी चीज या किसी व्यक्ति, किसी जगह के नाम के बारे में पता चल रहा है, ठीक है। चलिए, तो आई होप कि नाउन आपको क्लियर हो गया। अब जानते हैं प्रोनाउन के बारे में। प्रोनाउन देखो क्या होता है। What is a pronoun? A word used instead of noun, ठीक है। तो प्रोनाउन का मतलब होता है वैसे वर्ड जो कि नाउन के जगह पे यूज होता है। जो वर्ड नाउन के जगह पे आ जाए, नाउन के जगह पे प्रयोग हो जाए, वैसे वर्ड को हम प्रोनाउन कहते हैं। प्रोनाउन वर्ड को अगर आप तोड़कर समझने का कोशिश करेंगे तो पहले आपको प्रो मिलेगा, फिर उसमें नाउन मिल जाएगा।
तो प्रो का मतलब होता है किसी की जगह पे, किसी के सपोर्ट पे। भाई किसके जगह, किसके सपोर्ट पे? नाउन के जगह या सपोर्ट पे आने वाला वर्ड को हम क्या कहते हैं? प्रोनाउन कहते हैं। तो यहाँ से एक क्वेश्चन बनता है कि आखिर प्रोनाउन का यूज हम करते ही क्यों हैं? जब सेंटेंस में वही काम नाउन कर सकता है, सेंटेंस में अगर नाउन के जगह पे ही उसको आना है प्रोनाउन को, तो फिर किसी सेंटेंस में प्रोनाउन का यूज हम करते ही क्यों हैं? तो इसका सिंपल सा आंसर ये है कि हम नाउन को किसी भी सेंटेंस में नाउन को हम बार बार रिपीट नहीं कर सकते हैं। रिपीटेशन जो है इंग्लिश ग्रामर में क्राइम माना जाता है। दूसरी बात, जब हम प्रोनाउन का यूज करते हैं तो हमारा सेंटेंस बहुत ही आ, सिंपल हो जाता है, आसान हो जाता है, क्योंकि नाम किसी का एक वर्ड का भी हो सकता है, नाम किसी का दो वर्ड का भी हो सकता है, नाम किसी का पूरा एक पेज का भी हो सकता है। तो अगर किसी का नाम बहुत बड़ा नाम है, बहुत लंबा नाम है, तो बार बार उस नाम को हम जब लिखेंगे ना, तो लिखने और बोलने में भी दिक्कत होगा, सुनने में भी मोनोटोनस लगेगा। तो उस चीज़ को आसान करने के लिए उसके जगह पे किसको लाया गया? प्रोनाउन को लाया गया। यानी जो वर्ड नाउन के जगह को ले सकता है, नाउन को रिप्रेजेंट कर सकता है, वैसे वर्ड को हम क्या कहते हैं? प्रोनाउन कहते हैं। तो ध्यान देना, एग्जाम्पल से हम समझेंगे इस चीज़ को। जैसे यहाँ एक सेंटेंस लिखा है एग्जाम्पल में, जॉन इज एब्सेंट। जॉन जो है वो आज एब्सेंट है। जॉन भाई क्या है? जॉन नाउन है, ये नाउन है। अच्छा, उसके बाद हम रीजन जानने का कोशिश कर रहे हैं कि जॉन क्यों एब्सेंट है। बिकॉज ही इज इल, क्योंकि वह बीमार है। अब मुझे बताना ये ही किसके जगह पे लगा? ये जो ही आप देख रहे हैं ये किसके जगह पे लगा है? तो ये जॉन को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये जॉन के जगह पे है, जॉन को रिप्रेजेंट कर रहा है, यानी किसको? नाउन के जगह पे यूज हो रहा है। हम किसको इल बोल रहे हैं? हम जॉन को इल बोल रहे हैं, बट हम दोबारा जॉन यहाँ नहीं लिख सकते। दोबारा जॉन लिखेंगे तो नाउन रिपीट हो जाएगा और नाउन रिपीट करना उचित नहीं माना जाता है। तो ये ही जो है किसके जगह पे यूज हुआ? नाउन के जगह पे यूज हुआ। तो हम कह सकते हैं कि इस सेंटेंस में ही क्या है? प्रोनाउन है। इस सेंटेंस में ही क्या है? ये प्रोनाउन है। बात समझ में आ रही है आप सभी को? चलिए ठीक है, ग्रेट। अब ध्यान देते हैं कुछ और एग्जाम्पल, प्रोनाउन के एक और एग्जाम्पल पे ध्यान देते हैं। अगला एग्जाम्पल देखो क्या है, the books are where you left them. भाई किताब वहीं पर है जहां पर आपने उसको रखा है, जहां पर आपने उसको छोड़ा है। तो यहां पर हम देम किसके लिए यूज कर रहे हैं? ये देम किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? ये हम देम किसको बोल रहे हैं? तो हम किसको बोल रहे हैं? बुक्स को बोल रहे हैं। बुक्स क्या है? नाउन है। बुक्स क्या है? नाउन है। तो दोबारा हम नाउन का ना यूज करके हम किसका यूज कर रहे हैं? प्रोनाउन का यूज कर रहे हैं। तो ये देम क्या है? ये देम प्रोनाउन है। तो सिंपली हम कह सकते हैं जो वर्ड्स नाउन के लिए नाउन के जगह पे यूज हो सकता है उसी को हम क्या कहते हैं? उसी को हम प्रोनाउन कहते हैं। आई होप कि आपको ये बात समझ में आ गया। तो Parts of Speech का बेसिक जानकारी आपके पास बिल्कुल होना चाहिए अगर आप इंग्लिश ग्रामर को समझना चाहते हैं, इंग्लिश ग्रामर को बेहतर करना चाहते हैं।
देखो तीसरे नंबर पे क्या आता है, एडजेक्टिव आता है। इसको एडजेक्टिव पढ़ते हैं। वर्ड्स दैट क्वालिफाई और डिस्क्राइब अ नाउन और अ प्रोनाउन। वैसे वर्ड्स को हम एडजेक्टिव्स कहते हैं जो किसी नाउन को क्वालिफाई करता है या फिर डिस्क्राइब करता है। देखो डिस्क्राइब करना का मतलब होता है कि उसका क्वालिटी बताना, मतलब किसी नाउन या प्रोनाउन का क्वालिटी बताना। क्वालिटी में बहुत कुछ चीज़ें आती है, क्वालिटी में कलर आता है, ओपिनियन आता है, साइज आता है, शेप आता है, मटेरियल आता है, बहुत तरह की चीज़ आता है। क्वालिटी गुड भी हो सकता है, क्वालिटी बैड भी हो सकता है। डिस्क्राइब करना का मतलब नाउन के या प्रोनाउन के क्वालिटी के बारे में बताना। क्वालिफाई का मतलब होता है नाउन में एक नया मीनिंग जोड़ने का काम करना, नाउन के मीनिंग को चेंज करना, उसमें एक्स्ट्रा मीनिंग दे करके, उसमें एक्स्ट्रा मीनिंग को ऐड करके, मतलब एक तरह से कह सकते हैं नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताना। तो जो वर्ड नाउन या प्रोनाउन को डिस्क्राइब करे, उसकी विशेषता बताए, उसको मॉडिफाई करे, वैसे वर्ड्स को हम क्या कहते हैं, एडजेक्टिव कहते हैं। वैसे वर्ड्स को हम एडजेक्टिव कहते हैं। ठीक है, बात समझ में आ रही है? एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे यहां पर एक एग्जाम्पल है, she is a beautiful girl. तो यहां पर गर्ल क्या है भाई, यहां पर ये गर्ल क्या है, ये नाउन है। ये क्या है, ये नाउन है। ये जो गर्ल हम देख रहे हैं ये नाउन है। तो भाई इसमें कोई एक्स्ट्रा मीनिंग है क्या? क्या कोई ऐसा वर्ड है जो इस नाउन को यानी कि इस गर्ल को डिस्क्राइब कर रहा हो? बिल्कुल है, देखो ब्यूटीफुल है। तो ये ब्यूटीफुल किसको डिस्क्राइब कर रहा है? ये नाउन को डिस्क्राइब कर रहा है, इस गर्ल को डिस्क्राइब कर रहा है। और जो वर्ड नाउन को डिस्क्राइब करे उसे क्या कहते हैं? तो हम कह सकते हैं कि ब्यूटीफुल यहाँ पर क्या है, ये ब्यूटीफुल वर्ड यहाँ पर एडजेक्टिव है। ये ब्यूटीफुल क्या है, एडजेक्टिव है। बात समझ में आ रही है? अगला एग्जाम्पल देखो क्या है, he is a brave boy. Boy क्या है, नाउन है। बॉय क्या है, नाउन है। अच्छा, ये नाउन है। अब देखो यहां पर ब्रेव जो लगा हुआ है ये किसको डिस्क्राइब कर रहा है, ये बॉय को डिस्क्राइब कर रहा है, यानी कि नाउन को डिस्क्राइब कर रहा है। और जो नाउन को डिस्क्राइब करता है वो क्या होता है, एडजेक्टिव होता है। तो ये ब्रेव इसमें क्या है, ये ब्रेव इसमें एडजेक्टिव है। बात समझ में आ रही है? अभी जैसे मैंने यहाँ पर एक एग्जांपल और लिखा, मैंने लिखा they, they are happy, they are happy. तो दे क्या है, दे प्रोनाउन है। दे तो किसी का नाम तो नहीं हो सकता, ये किसी के जगह पे हम यूज कर सकते हैं। तो दे प्रोनाउन है। हम हैप्पी किसको बोल रहे हैं, दे को बोल रहे हैं, यानी प्रोनाउन को बोल रहे हैं, यानी कि प्रोनाउन के क्वालिटी के बारे में बात कर रहे हैं। ये प्रोनाउन को डिस्क्राइब कर रहा है। तो जो भी वर्ड नाउन या प्रोनाउन को डिस्क्राइब करे उसे हम क्या कहते हैं, एडजेक्टिव कहते हैं। तो ये जो हैप्पी है ये क्या है, ये एडजेक्टिव है। I hope कि ये बात आपको समझ में आ गया होगा अब तक। ध्यान देते हैं।
आगे देखो क्या वर्ब के बारे में जानेंगे। किसी भी सेंटेंस में हम वर्ब किसे कहते हैं, वर्ब क्या होता है, वर्ब हम किसे कहते हैं। तो ध्यान देना, words that express an action, event और स्टेट, वैसे वर्ड्स जिससे हमें एक्शन के बारे में पता चलता है, इवेंट के बारे में पता चलता है, स्टेट के बारे में पता चलता है। एक्शन का मतलब कोई काम, कोई एक्टिविटी जो हम करते हैं जिससे करना का सेंस मिले, वो क्या है, वो आपका एक्शन है। इवेंट का मतलब कोई भी घटना, कोई भी ऐसी प्रोग्राम। स्टेट का मतलब होता है कंडीशन, स्थिति, दशा या अवस्था। तो जो सब्जेक्ट का, जो वर्ड सब्जेक्ट के एक्शन के बारे में बात करे, उसके दशा और स्थिति यानी कि उसके स्टेट के बारे में बात करे, किसी घटना के बारे में बात करे, वैसे वर्ब को हम क्या कहते हैं, वर्ब कहते हैं। चलिए एग्जाम्पल से समझते हैं। तो ध्यान देना, यहाँ पर हमने एक पहला एग्जाम्पल लिया है, ही रन्स। तो रन्स क्या है भाई, ये सब्जेक्ट के एक्टिविटी के बारे में बता रहा है, वह दौड़ता है। दौड़ना क्या हुआ, एक एक्शन हुआ। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर रन्स वर्ब है, रन्स वर्ब है जो कि एक्शन बता रहा है। आगे देखो नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या है, दे प्ले। तो प्ले यहाँ पर क्या है, वर्ब है, ये वर्ब है। नेक्स्ट क्या है, शुगर टेस्ट स्वीट। तो यहाँ पर टेस्ट वर्ब है, टेस्ट यहाँ पर हमारा वर्ब है। तो चीनी का स्वाद मीठा होता है, चीनी का स्वाद मीठा होना ये क्या है, ये इसका स्टेट के बारे में बात कर रहे हैं कि कोई एक्शन के बारे में बात कर रहे हैं। तो बिल्कुल यहाँ पर हम स्टेट के बारे में बात कर रहे हैं। बात समझ में आ रही है। तो यहाँ पर इस ये वर्ब क्या दिखा रहा है, ये वर्ब स्टेट दिखा रहा है, ये वर्ब क्या कर रहा है, स्टेट दिखा रहा है। तो I hope कि आपको ये वर्ब के बारे में भी अब तक समझ में आ गया होगा। चलिए बात क्लियर है। आइए बात करते हैं नेक्स्ट Parts of Speech के बारे में। अगला जो Parts of Speech है ये एडवर्ब है। तो भाई एडवर्ब का भी अपना कोई ना कोई फंक्शन होता होगा सेंटेंस में। नाउन का काम है नाम बताना, प्रोनाउन का काम है नाउन के जगह पे आना, एडजेक्टिव का काम है नाउन और प्रोनाउन के क्वालिटी बताना, उसको डिस्क्राइब करना, और वर्ब का काम है एक्शन, इवेंट और स्टेट बताना, और एडवर्ब का काम होता है, इसका भी काम होता है क्वालिफाई करना। एडवर्ब का भी काम होता है क्वालिफाई करना, words that qualify a verb and adjective और अनदर एडवर्ब। तो एडजेक्टिव की तरह एडवर्ब भी क्या करता है, ये क्वालिफाई करता है, मतलब क्वालिटी बताता है। एडजेक्टिव नाउन और प्रोनाउन का क्वालिटी बताता है, लेकिन एडवर्ब जो है वो वर्ब का क्वालिटी बताएगा, एडजेक्टिव का क्वालिटी बताएगा, या दूसरे एडवर्ब का, मतलब एक एडवर्ब दूसरे एडवर्ब का क्वालिटी बताएगा। बात समझ में आ रही है? चलिए एग्जाम्पल से समझते हैं इस बात को। एग्जाम्पल से हमें कोई बात बहुत अच्छे तरीके से समझ में आता है। तो हमने यहाँ पर लिखा ही रन्स फास्ट, तो ही सब्जेक्ट है सेंटेंस का, रन्स क्या है, वर्ब है।
रन्स क्या है? वर्ब है, वह दौड़ता है। अब उसका दौड़ने की विशेषता क्या है? भाई उसका दौड़ने की विशेषता है कि वो फास्ट दौड़ता है। तो ये फास्ट क्या है? ये फास्ट एडवर्ब हो गया। ये फास्ट एडवर्ब क्यों हो गया? ये एडवर्ब इसलिए हो गया क्योंकि ये वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है, ये वर्ब की क्वालिटी बता रहा है। देखो नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या है, नेक्स्ट में ही सब्जेक्ट है, रन्स वर्ब है, और ऊपर के एग्जाम्पल से ये बात स्पष्ट है कि जो फास्ट है ये एडवर्ब है, ये एडवर्ब है। अब यहाँ पर एक नया वर्ड आ चुका है, नया वर्ड क्या है? वेरी है। ये वेरी किसका क्वालिटी बता रहा है? फास्ट का बता रहा है, यानी एडवर्ब का बता रहा है। और जो कोई भी वर्ड एडवर्ब को क्वालिफाई करे वो खुद भी क्या होता है? खुद भी एडवर्ब होता है। तो हम कह सकते हैं कि वेरी क्या है? वेरी एडवर्ब है, वेरी एडवर्ब है। अभी देखो नीचे वाले एग्जाम्पल से हम समझ सकते हैं कि ब्यूटीफुल क्या है? ब्यूटीफुल एडजेक्टिव है, ये ब्यूटीफुल एडजेक्टिव है। भाई कितना ब्यूटीफुल है? तो बहुत ब्यूटीफुल है। तो ये जो वेरी है, ये वेरी किसको क्वालिफाई कर रहा है? एडजेक्टिव को कर रहा है। और जो एडजेक्टिव को क्वालिफाई करता है वो क्या होता है? एडवर्ब होता है। तो इसीलिए हमने यहाँ पर तीन एग्जाम्पल लिया ताकि तीनों बात को मैं समझा पाऊँ कि कैसे एडवर्ब वर्ब को, एडजेक्टिव को और एडवर्ब को क्वालिफाई करता है, उसका क्वालिटी बताता है। ये बात आपको समझ में आई? चलिए यहाँ तक क्लियर है। Next, uh, next parts of speech पे चलते हैं। अगला Parts of Speech है, uh, प्रेपोजिशन। तो प्रेपोजिशन क्या होता है? Relation showing words. Prepositions are relation showing words, वैसे वर्ड्स जिसका फंक्शन सेंटेंस में क्या होता है? रिलेशन बताना। तो एक बात बिल्कुल ध्यान रखिएगा, आमतौर पे प्रेपोजिशन किसी सेंटेंस में नाउन या प्रोनाउन के पहले आता है। प्रेपोजिशन किसके पहले आता है? नाउन या प्रोनाउन के पहले आता है। क्यों आता है? उस नाउन या प्रोनाउन का रिलेशन सेंटेंस में दूसरे वर्ड्स के साथ बताने के लिए। तो किसी नाउन या प्रोनाउन का रिलेशन सेंटेंस में दूसरे वर्ड्स के साथ कैसे है, उस रिलेशन को कौन बताता है? प्रेपोजिशन बताता है। तो प्रेपोजिशन का काम होता है संबंध बताना। संबंध बताने वाले शब्दों को प्रेपोजिशन कहते हैं। चलिए एग्जांपल से समझते हैं। तो ये बात बिल्कुल याद रखना है कि ज़्यादातर केसेस में, यानी आमतौर पे जो प्रेपोजिशन है वो नाउन और प्रोनाउन के ठीक पहले आता है। चलिए तो देखना है यहाँ पर, जैसे हमने एग्जांपल लिखा there is a book on the table. अब देखो यहाँ पर बुक है और यहाँ पर टेबल है, ये दोनों आपस में नाउन है। तो मैं बोल रहा हूँ बुक जो है ना, बुक टेबल पे है, तो बुक का संबंध किससे? टेबल से है, या फिर कह सकते हैं टेबल का संबंध किससे है? बुक से है। तो ये संबंध कौन बता रहा है? ये टेबल और बुक के बीच में संबंध कौन बता रहा है? ये ऑन बता रहा है। तो ऑन हम कह सकते हैं प्रेपोजिशन। ये ऑन जो है ये प्रेपोजिशन है, क्योंकि इस नाउन का रिलेशन इस नाउन से बता रहा है। और ये जो प्रेपोजिशन ऑन है ये नाउन के पहले आया कि नहीं आया? आमतौर पे नाउन के पहले आता है। क्यों आता है? इस नाउन का रिलेशन दूसरे वर्ड के साथ बताने के लिए। तो यहाँ पर ऑन क्या हो गया? ऑन यहाँ पर प्रेपोजिशन हो गया। बात समझ में आ रही है? चलिए एक एग्जाम्पल और लेते हैं। देखो अगला एग्जाम्पल क्या है।
देखो नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या है, I borrowed a book from him. तो देखो हमने एक बुक बोरो किया, हमने किसी से किताब उधार ली, तो हमने जिससे किताब उधार ली वो रिलेशन किससे बनता है, ध्यान देना। सबसे पहली बात, ये हिम क्या, ये प्रोनाउन है, ये हिम प्रोनाउन है। और हमने जो बुक, हमने जो बुक उधार लिया वो बुक किससे बिलोंग करता था, वो बुक किसका था, ठीक है। तो वो बुक था किसका, ये इसका था, प्रोनाउन का था। हिम, हिम का मतलब कोई व्यक्ति का नाम होगा जिसके जगह पे ये प्रोनाउन आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर हिम और बुक का रिलेशन जो है ना, ये कौन बताया, ये फ्रॉम बताया। तो हम कह सकते हैं फ्रॉम यहाँ पर क्या है, प्रेपोजिशन है। तो प्रेपोजिशन ज्यादातर केस में या तो नाउन या प्रोनाउन के पहले आता है। पहले वाले एग्जाम्पल में नाउन के पहले आ रहा था और यहाँ पर ये प्रोनाउन के पहले आ रहा है। क्यों आ रहा है, रिलेशन बताने के लिए। I hope कि अब तक आपको प्रेपोजिशन के बारे में भी अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलिए बात करते हैं कंजंक्शन के बारे में। कंजंक्शन क्या होता है, what is a conjunction. तो ध्यान देना, कंजंक्शन हम किसको कहते हैं। कंजंक्शंस आर ज्वाइनिंग वर्ड्स। देखो प्रेपोजिशन का काम होता है संबंध बताने का, कंजंक्शन का काम होता है जोड़ने का। जोड़ने वाले वर्ड्स को हम क्या बोलते हैं, कंजंक्शन कहते हैं। जोड़ने वाले वर्ड्स को हम क्या कहते हैं, कंजंक्शन कहते हैं। तो ये किसको जोड़ता है, ये दो वर्ड्स को आपस में जोड़ने का काम करेगा, दो फ्रेजेस को आपस में जोड़ने का काम करेगा, दो सेंटेंसेस या क्लाउजेस को आपस में जोड़ने का काम करेगा। चलिए एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे यहाँ एग्जाम्पल में लिखा हुआ है two and two make four, भाई दो और दो चार होता है, दो और दो चार होता है। तो यहाँ पर एक टू है और यहाँ पर एक टू है, ये दोनों वर्ड को जोड़ा कौन, ये दोनों वर्ड को जोड़ दिया एंड। तो एंड क्या है, एंड कंजंक्शन है। एंड क्या है, एंड कंजंक्शन है। क्यों कंजंक्शन है, क्योंकि ये दो वर्ड को यहाँ पर जोड़ने का काम कर रहा है। बात समझ में आ रही। अगला एग्जाम्पल देखो क्या है, I ran fast but miss the bus. यहाँ पर दो सेंटेंस है, एक सेंटेंस है आई रेन फास्ट और दूसरा सेंटेंस है मिस द बस। ये दोनों सेंटेंस को जोड़ा कौन, ये दोनों सेंटेंस को जोड़ा ये बट। तो बट क्या हो गया, ये बट हो गया कंजंक्शन। क्यों कंजंक्शन, क्योंकि दो सेंटेंस या फिर दो क्लाउज को क्या कर रहे हैं, ये आपस में जोड़ने का काम कर रहे हैं। बात क्लियर है, बात अच्छे से समझ में आपको आ गई। चलिए हम आखिरी Parts of Speech के बारे में जानते हैं। अगला Parts of Speech देखो क्या है। नेक्स्ट Parts of Speech है इंटरजेक्शन। तो इंटरजेक्शन हालांकि ये ऐसा Parts of Speech है जिसका बहुत कम यूज होता है, जिसका ना के बराबर यूज होता है, लेकिन हाँ ये भी हमारे Parts of Speech का एक पार्ट है, तो इसे पढ़ना हमें पड़ेगा। तो इंटरजेक्शन हम किसे कहते हैं, words that express some sudden feeling. अच्छा, वैसे वर्ड्स जो सडन फीलिंग बताता हो, सडन इमोशन बताता हो, स्ट्रॉन्ग इमोशन बताता हो। भाई ये सडन या स्ट्रॉन्ग इमोशन क्या होता है, इसके बारे में जानिए।
इमोशन या फीलिंग क्या होता है? जिसमें हम अपने खुशी को व्यक्त करते हैं, हम अपने दुख को व्यक्त करते हैं, हम अपने गुस्सा को, घृणा को, नफरत को व्यक्त करते हैं, हम अपने डर को, हम अपने सरप्राइज को व्यक्त करते हैं, किसी को शाबाशी देते हैं। तो ये सारे जो मिक्सचर होते हैं ना, इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम फीलिंग या इमोशन कहते हैं। लेकिन यही चीज़ जब आप प्रबल हो करके स्ट्रॉन्ग तरीके से निकले या अचानक से निकले तो इसी को हम क्या बोलते हैं? इंटरजेक्शन कहते हैं। बात समझ में आ रही है? सिंपल सी बात है कि अगर आपने, आपका एग्जाम का रिजल्ट आया, आप परीक्षा में ना केवल पास किए बल्कि आपने टॉप किया, परीक्षा में आपने टॉप किया, पूरा स्टेट टॉपर है, तो आप क्या बोलोगे? Hurrah I have topped, hurrah I have pass the exam. तो हुर्रा जो बोल रहे हैं ना, वो आपकी खुशी को बता रहा है। बात समझ में आ रही है? जैसे हमने, मैं, मैं मैच देख रहा था, मैच में मैंने देखा, मैच में मैंने देखा कि विराट कोहली ने एक बहुत लंबा छक्का मारा, स्टेडियम पार हो गया, ठीक है। मैंने बोला wow what a shot it is. ये जो वाओ मैं बोल रहा हूँ ना, ये वाओ क्या बता रहा है? इसका कोई स्पेशल मीनिंग नहीं है, बस ये आपकी खुशी को बता रहा है जो अचानक से निकल रहा है। तो कोई भी खुशी, देखो जब भी हम कुछ बोलते हैं तो बोलने से पहले सोचते हैं कि बोले कि नहीं बोले, लेकिन जो चीज़ आप बिना सोचे बोलते हैं अचानक से और उसमें आपका फीलिंग पता चलता है कि आप किस तरह का फीलिंग एक्सप्रेस कर रहे हैं, तो उसी को हम इंटरजेक्शन कहते हैं। बात समझ में आ रही है? तो जैसे ध्यान देना, यहां पर एग्जाम्पल से समझते हैं इस चीज को। जैसे एग्जाम्पल में क्या बोल रहा है, hurrah we have won the match. तो यहां पर एक सेंटेंस है कि we have won the match, हम लोग मैच जीत चुके हैं। ये हुर्रा का क्या यहाँ पर रोल है, इसका क्या फंक्शन है? ये केवल आपके इमोशन दिखा रहा है कि आप बहुत खुश हैं, मैच जीत जाने के कारण आप बहुत खुश हैं। तो ये जो हुर्रा देख रहे हैं, ये क्या, यही आपका इंटरजेक्शन है, यही आपका क्या है, इंटरजेक्शन है, ये इंटरजेक्शन है। नेक्स्ट सेंटेंस में देखो क्या, that is really a good news. उसके पहले हमने क्या लिखा है, wow, wow that is really a good news, मतलब मैं इस न्यूज को सुनकर के बहुत खुश हुआ, वगम्बो बहुत खुश हुआ। तो ध्यान देना यहाँ पर जो ये वाव है, ये क्या है, ये इंटरजेक्शन है, ये इंटरजेक्शन है, ये इंटरजेक्शन है। और एक चीज हमेशा नोटिस करना, इंटरजेक्शन के साथ ये वाला चिन्ह हम जरूर लगाते हैं। इस चिन्ह को क्या बोलते हैं, इस चिन्ह को हम नोट ऑफ एक्सक्लेमेशन बोलते हैं। तो इंटरजेक्शन के साथ ये चिन्ह आपको जरूर मिलेगा, हुर्रा, वाह। और कैसे कैसे इंटरजेक्शन हो सकते हैं, अलास, ये भी क्या इंटरजेक्शन है, ओप्स, ये भी क्या है, इंटरजेक्शन है। बात समझ में आ रही है? ओह, ये भी क्या है, इंटरजेक्शन है। तो these are interjection. और सभी के अंत में क्या होता है, ये वाला चिन्ह जरूर होता है, नोट ऑफ एक्सक्लेमेशन जरूर होता है। तो I hope कि आपको समझ में आ गया। आप लोगों का बहुत डिमांड था, मैंने अभी तक Wren and Martin से तीन और इसको लेकर के चार चैप्टर, अ, वीडियो बनाया इस पे।
हाँ, हालांकि चीज़ों को मैंने, मैंने एज इट इज़ नहीं लिया है, चैप्टर मैं उसी के अकॉर्डिंग पढ़ा रहा हूँ, लेकिन मैंने Wren and Martin से चीज़ें एज इट इज़ नहीं लिया, मैंने चीज़ों को सिंप्लीफाई करने का कोशिश किया। जो चीज़ें मुझे अच्छी लगी मैंने उसको लिया और मैंने कुछ अलग से भी एग्जाम्पल दिया ताकि मैं आपको और भी सिंपल तरीके से समझा सकूं। हमारा मेन गोल, हमारा मेन गोल होना चाहिए चीज़ों को समझना, ना कि हमें वही एग्जाम्पल चाहिए कि रो-, जो कि Wren and Martin में दिया हुआ, ठीक है। तो लेकिन हाँ, चैप्टर को मैं अकॉर्डिंगली चल रहा हूँ, जैसे जैसे चैप्टर दिए हुए हैं वैसे मैं चल रहा हूँ। आप लोगों का रिक्वेस्ट रहता है या फिर आप लोग कमेंट बार बार करते हैं सर कि प्लीज़ आप डेली वीडियो डाला करो। मैं अपने तरफ से पूरा कोशिश करता हूँ, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि मुझे ऑफलाइन क्लासेस भी लेने होते हैं, तो तीन दिन तो मैं बहुत बिजी रहता हूँ। उसके, उस बिजी शेड्यूल में भी मैं कोशिश करता हूँ कि मैं एक दो क्लास ले लूँ यूट्यूब पे, बट कभी-कभी ये हमारे कैपेसिटी से बाहर हो जाता है। मतलब कभी-कभी मैं बहुत ज़्यादा ऑफलाइन में बिजी हो जाता हूँ तो मैं उस दिन नहीं ले पाता हूँ, बट अगले दिन मैं, मेरा पूरा कोशिश होता है क्लास लेने का, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि मैं बहुत लंबा गैप करता हूँ, मतलब कभी-कभी वीक में एक दो दिन गैप हो जाता है, बट क्लासेस तो आपको मिलते ही रहती है। हालांकि मैं कोशिश कर रहा हूँ कि एक स्टूडियो घर पे बना लूँ ताकि रात को दस बजे भी मैं फ्री हो जाऊँ तो लाइव आ सकूँ, ठीक है। तब तक के लिए आप लोग जो, जो भी इस चैनल को प्यार दे रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं, मैं आपको इसके लिए तहे दिल से आपको, अ, thank you बोलना चाहूँगा, क्योंकि आप लोग इतना प्यार और सपोर्ट कर रहे हैं। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए इस चैनल के बारे में, लोगों को बताइए। अगर आपको यहाँ से कुछ अच्छी चीज़ें प्राप्त हो रहा है, आपको लग रहा है कि यहाँ से मैं सीख रहा हूँ, तो आप इसको शेयर कीजिए, आप इसको एक बड़ा फैमिली बनाइए। तो आप लोग बोल रहे थे सर Wren and Martin को कंटिन्यू रखिए, मैंने यहाँ पर आज चौथा चैप्टर आपका कंप्लीट करा दिया। फिर मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट लेक्चर में पांचवें चैप्टर के साथ। तब तक के लिए it's a good bye, thank you so much for watching, take care.